सबसे पहले मैं आप लोगों का दिल से शुक्रिया दा करती हूं जिस तरह कमेंट्स में आप मेरी होस्ता अफजाई करते हैं मेरी रैस्पीस को पसंद कर रहे हैं और मुझे एप्रिशेट कर रहे हैं चार टेबल स्पून भरके इस पे मैंने दही के डाल दियें बहुत कम मसालों से इसकी मैरीनेशन अभी होगी और एक टी स्पून भरके यहां पे में काली मिर्च हुटी हुई डाल दूगी दो टी स्केंदर में नमक के डाल दूगी और तीन सबस मिर्चों का जो मैंने पेस्ट बना के रखावा था यह भी इसके अंदर चला जाएगा एक टेबल स्पून भरके लेसन और अद्रक का पेस्ट चला रहे हैं इन सारी चीजों को पहले अच्छी तरह मिक्स कर लेना है यहां पर मैं लेलूंगी एक साबत मुर्गार इसके अंदर मैंने सारे अच्छी तरह काट्स लगवा लिए दोनों साइडों पे और इसको अच्छी तरह मेरिनेट कर लेना हाथों की मदब से अच्छी तरह के अंदर सारा दही जाना चाहिए इसको अच्छी तरह मेरिनेट क तो अभी इसको तर्गे की की अगली मेरीनेशन की अगली मारीनेशन च्टेनर थाम च्रेंजी पांश थे-चपत छी चायता है या चार पांच यहां पे लॉंग हैं और तीन सबजल आईची हैं इनको मैं हलका सा पहले रोस्ट कर लोगी ताक इसमें से अच्छा सा अरोमा निकले इन मसालों की खुश्बू आए तो फिर मैं आपको दिखाते हुग अब इन सारे मसालों को दो मिन के लिए हलका सा हम कर लेना है और दो मिन के लिए करूंगी मैं इसको इसके बाद इसको अच्छी तरह पार्डर इसका बना लूँग फिर मैं आपको दिखाते हुग आप देखें जी सारी चीजों को मैंने अच्छी तरह पीस ली आप इसको में एक ग्रेंडर में डालती हुग और इसके साथ ह दो तीन में यहां पर लेमन इसके अंदर ने चोड़ दूगी और इसको अच्छी तरह ग्रेंड कर लेना है तीन लेमन डाल दूगी यहां पर देखें जी इन सारी चीजों को मैंने अच्छी तरह पीस लिया एक इसकी पेस्ट बन गई है इसको भी एक साइट पर रखती हूँ तो फिर मैं आगे आपको दिखाते हूँ यहां पर देखें जी मैंने लेट करके रखे हुए मुर्गे को मुझे तकरीब दो से डाइ घंटे हो गए अब इसको मैं करूंगी फ्राइब और डी शेफ ना हो इसके लिए मैंने यहां पर इसकी टांगों को धागा बांदी अच्छी तरह आप इसको फ्राइब करके फिर यहां पर देखें भी चिकन को चारों साइडों से अच्छी तरह गोल्डन कलर दे देना है उसके बाद फिर मैं बबाकी का मसाला लगाँगे और इसको स्टीम करें यहां पर देखें कि इतनी सर्दी के अंदर चिकन मजे ले ले लेके प्राइब हो रहा है और सबसे जो एहम साइडों से मैंने अच्छी तरह चिकन को फ्राइब कर लिए अंदर तक इसको मैंने ऑइल डाल डाल के फ्राइब किया है और अब इसको मैं चुला यहां पर बन करूंगी जो बाकी की मैरीनेशन लगा की रखे हुई कि वह मैं इसके मैं लगाती हूं तो फिर मैं आपको लि आपे मैं हाथों की मदल से सारी मैनी नेशन अच्छी तरह लगा दूँगी जो मैंने बना आके रखे लिए हर जगा पर अच्छी तरह के अंदर हर जगा अच्छी तरह लगाना थाकि मज़ेदार सा फ्लेवर इसका है अपर देखें जी मैंने त्यार कर लिए अपना स्टीम आपके लिए के रेकी मेने राख दूब और देशना स्टेन्ड अनला डेट पर राख और से एक और बटर पेपर काओ अच्छी तरह कवर कर देनैं दूसरा बटर पेपर पिसके उपर रख लूँगी और इसको चशरा कवर कर देना यहां पर देखें जी मैंने स्टीम करने के लिए चिकन को रख दिया है तकरीबन इसको मैं 35-40 मिट के लिए बिलकुल दम वाली आग पर रख दोगी इसको मैं एक सायट पर रखती हूँ और आप मैं चावल बनाती हूँ तो फिर मैं आपको दिखते हूँ और अब यहां पर लेते हैं हम चावलो कि त्यारी चावल मैंने भी दो कब के चितने रख लिये थे एक बॉल के अंदर मैं 2 फिस चिकन कुप दाल दूगी और इसके अंदर गरम पानी 2 पनी यह समी डाल दूगा बेर दो इसमें चला जाएगा और इसके साथ ही एक टेबल स्प बढ़के में चिकन पॉडर का डाल दूगी और दो टीस्पून इसमें मैं नमक के डाल दूगी और अगर नमक कम होगा तो एंड में इसको चेक करती दूबारा फिर सैट किया जा सकते इसको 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 इसी तरह मिक्स कर लेना है और यह दिखे हमारा चिकन स्टॉप तयार हो के लिए बहुत ही कम मसालों से और बहुत ही टेस्टी आज की चावल करने वाले हैं दूसरे साइट पर जो हमारा चल गहा है वह भी स्टीम हो रहा है दोनों चीज़े कठी त्यार हो जाएंगी देखें लेसन और अधर के पेस्ट को फ्राई होते तकरीबन दो मिंट हो गए ह टीम मैंने यहां पर सबस मिर्चे थी यह इसमें चली जाएंगी इसको भी मिक्स कर लेने हैं और इसके साथ ही जो मैंने चिकन स्टॉप में आकर रखवा था यह इसमें चला जाएगा इसके साथ ही एक चुटकी के जितना यहां पर में चाइनी सौल डाल दूगी आप चाहें तो इसे डालने वरना इसे डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर इसकाता है यहां पर देखें पानी में उबाय लाना शुरू हो गया है दो कप के जितने चावा नहीं से मैंने 20-25 मिन में पहले भी गोड़के रख लिया था और चार कप में इसके इंदर पानी के डालें सारे चावल इसके इंदर डाल की तरह साफ करके और यहां पर चावलों को मिक्स कर लेना इक दफा ज्यादा चम्मच इसमें नहीं हलाना वरना चावल जो है में ठूप जाती है इस पाइं हो जाता है इसको दम पे नहीं रखना आप यहां पर मैं पानी के ड्राय होने का वेट करती हूं तो फिर मैं आपको दिखाती हूं और इस पॉइंट पर आपने लाजमी नमक चेक करना है क्योंकि जब हम चावल बनाते हैं और यह पानी में डालते हैं तो जो नमक है वो कम हो जाता है इस पॉइंट पर जो नमक है वो तेज होना चाहिए थोड़ा सा आप देखें जी चावलों का पानी अच्छी तरह ड्राय हो गया है इसको मैं देती हूं दम तकरिबन 20-25 मिंट के लिए बिल्कुल हलकी आतार देनी है जैसे कि हम दम के लिए रखते हैं तो मैं आप पानी में मैंने मिक्स करके रखागा था यह इसमें चला जाएगा इसके साथ ही थोड़े से यह काजू रोस्टेट गे में इसको डाल होगी और थोड़ी सी किश्मिश डाल होगी इन सारी चीजों को डाल के तीन-चार मिंट के लिए मैं मजीद इसको कवर कर दूगी तो फि इसको में निकालूंगे लेटर के अंदर बहुत ही टेस्टी बहुत ही तेस्टी यह चावर बनते हैं इसको में दिश आउट करती हूँ और अपना जो चरगा इसको भी निकालती हूँ हमारा चरगा भी त्यार हो गया इसको तकरिवन पैंटी से चालिस मिंट हो गएंगे आप रोगों को मैं निकालूंगे लेटर के अंदर बहुत ही टेस्टी बहुत ही एजी तरीके से यह दिखें चावल बनके यह मारे त्यार होई एक एक इसका दाना अलग अलग है बहुत टेस्टी बनते हैं अहां पर देखें जी मज़ेदार सा हमारा चरगा की द्राइस बनके त्यार हो गएं बहुत टेस्टी बहुत डिफरेंट ट्रीके से मैंने आपके साथ इसकी रेस्पी शेयर की है आप लोग भी इसको लाजमी ट्राय करें और मुझे कमेंट्स में बताए जादा से जादा शेयर करें और मुझे सब्सक्राइब करें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें इंशालत अलाने एक और वीडियो में आपके सामने होंगी अल्ला हाफीज